देखो डीसीयू में क्या चल रहा है किसी को कुछ भी नहीं पता, क्योंकि ऐसी ऐसी अपडेट निकल के आ रही है जिससे ये पता लगता है कि जेम्स गन काफी बड़ी चीज करना चाहते हैं। जैसे कि वंडर वुमेन थ्री को अभी के टाइम पे कैंसिल कर दिया है, वो भी पूरी तरह से। इसके कोई भी चांसेस नहीं है कि अब हमें वंडर वुमेन देखने को मिलेगी। यहाँ तक कि गैल गैडोट जो कि गाइस वंडर वुमेन के रोल को प्ले करती है, उनको भी रिकास्ट करने की बात चल रही है और हो सकता है कि फ्यूचर में उनको रिकास्ट कर लिया जाए। यहाँ तक कि जस्टिस लीग के जितने भी मेंबर थे, इंक्लूड आप लोग हेनरी कैविल के सुपरमैन को भी कर सकते हो कि हेनरी कैविल के सुपरमैन को भी रिकास्ट किया जाएगा। यानी कि हेनरी कैविल डीसीयू में सुपरमैन को फ्यूचर में प्ले करेंगे या फिर नहीं, इस पे कोई भी कंफर्मेशन नहीं है, क्योंकि हमारे जेम्स गन जो कि पहले मार्वल में काम करते थे, अब वो डीसीयू में काम करेंगे और सारी चीजें उनके अंडर होने वाली है। तो वो चाहते हैं कि जैक स्नाइडर से रिलेटेड हर एक चीज को इग्नोर करे और एक फ्रेश चीज हमें दिखाए, जिस वजह से हो सकता है कि हर कैरेक्टर के लिए अलग से एक एक्टर को चूज किया जाए और यहाँ पे जितने भी एक्टर्स ने प्ले किया था ये कैरेक्टर वो सबको बाहर करेंगे और यहाँ तक कि गाइस हेनरी कैविल के सुपरमैन को भी हम फ्यूचर में नहीं देख पाएंगे। लेकिन जस्टिस लीग की पूरी टीम में से एक ही बंदा ऐसा जिसका रोल फ्यूचर में डीसी में कंफर्म है, जिसको आप लोग एक्वामैन के नाम से जानते हो, यानी कि जेसन मोमोआ, उनको फ्यूचर में लोबो के कैरेक्टर को प्ले करने के लिए कास्ट किया गया। यहाँ तक कि जेसन मोमोआ खुद चाहते थे कि इस कैरेक्टर को फ्यूचर में प्ले करें और ऐसा एक्वामैन रह के नहीं हो सकता था, लेकिन अभी के टाइम पे ऐसा हो सकता है। इसके अलावा एक और काफी बड़ी अपडेट है एक्वामैन टू से कि एक्वामैन टू में हमें बेन एफ्लेक का बैटमैन भी देखने को मिलने वाला था और एक्वामैन के एक्टर यानी कि जेसन मोमोआ ने ये बात ऑफिशियली कंफर्म की थी, लेकिन अभी के टाइम पे हमें पता लगा कि बैटमैन के जो सीन्स है एक्वामैन टू से पूरी तरह से रिमूव कर दिए गए हैं और हमें बेन एफ्लेक का बैटमैन का कोई भी कैमियो एक्वामैन टू में नहीं देखने को मिलेगा। अब इन सब पे आपका क्या कहना है कमेंट करके मुझे बताना, क्या आप लोग इस चीज को देखने के बाद डीसीयू के लिए एक्साइटेड हो या फिर नहीं। और अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करके हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको फ्यूचर में ऐसी और भी अमेजिंग वीडियोस देखने को मिलती रहे। तो चलिए मैं मिलूंगा आपसे हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग चैनल पे बने रहिए और पुरानी वीडियोस को एंजॉय कीजिए।